प्रेम, मोह, राग और वात्सल्य। आज कौन सा पर्व है? मोह पर्व है कि राग पर्व है कि प्रेम पर्व है कि वात्सल्य पर्व है? आज वात्सल्य पर्व है। कौन सा पर्व है आज? वात्सल्य पर्व है। तो प्रेम, मोह, राग और वात्सल्य में क्या अंतर है? ये वात्सल्य शब्द अलग से क्यों देना पड़ा? भाई मोह का मतलब दूसरे के प्रति प्रेम की भावना, अटैचमेंट की भावना, और जिससे अटैचमेंट है उसके लिए कुछ करते हैं, जिससे अटैचमेंट नहीं है उसके लिए कुछ नहीं करते हैं। यही बात है ना। मोह का मतलब यही है, प्रेम का मतलब यही है, राग का मतलब यही है कि हमारा मन अटैच है इसलिए हम तुम्हारे लिए कुछ करना चाहते हैं। ये तो हो गया मोह, प्रेम और राग। अब वात्सल्य किसे कहते हैं? है तो सही, यदि आप किसी से मोह करते हो तो उसके लिए मेहनत भी करते हो, उसके लिए कमाई भी करते हो, उसके लिए कुछ ला-, गिफ्ट भी लाते हो, उसका जन्मदिन होता है तो गिफ्ट भी देते हो, है ना, उसको हैप्पी बर्थडे भी बोलते हो, उसको वो बीमार हो जाए तो उसके लिए रोते भी हो, उसके लिए दवाई भी करवाते हो। हाँ या ना? हाँ ना, ठीक है। लेकिन आप उससे बदले की लेने की भावना रखते हो कि नहीं रखते हो? जब हम बीमार हो जाएं तो हमारे लिए सेवा करना, जब हमारा जन्मदिन आए तो हमें भी गिफ्ट देना, जब हमें ज़रूरत पड़े तो हमारे काम आना, ये क्या है? मोह है, है ना। यदि एक तरफ चलता रहे कि तुम गिफ्ट देते रहो, तुम सेवा करते रहो, तुम उसके लिए करते रहो, वो तुम्हारे लिए कुछ ना करे, तो कितने दिन चलेगा?
अरे बोलिए ना। घर में चलो, सबसे निकट का रिश्ता होता है पति पत्नी का, ठीक है। प्रेम, वात्सल्य, मोह का रिश्ता, वात्सल्य नहीं, मोह और राग का रिश्ता है, प्रेम का रिश्ता है। अब पत्नी घर में भोजन बनाती है, घर संभालती है, और पति धन कमाता है। यदि पत्नी भोजन ना बनाए, घर की साफ सफाई ना करे, बच्चों का पालन पोषण ना करे, तो पति का प्रेम कितना रहेगा? अरे बोलिए ना, पति का प्रेम कितना रहेगा? कुछ नहीं करना तो निकल यहाँ से, जा अपने घर चली जा। कुछ भी नहीं करती, ना खाना बनाया ना कुछ भी किया। हम लोग कितने परेशान हो रहे हैं। और ये बच्चे देखो रो रहे हैं, ना नहलाया ना कुछ किया ना कुछ किया। मतलब जब तक काम कर रही है तब तक प्रेम है, काम नहीं किया, अरे बोलिए ना, गया प्रेम। अब पति की सुन लो, पति रोज दुकान जाता है, रोज धन कमा के लाता है, ठीक है। अब पति दुकान ना जाए, धन ना कमाए, तो पत्नी का प्रेम, अरे अब अब बोलिए, अभी तो बड़ी जल्दी बोल दी थी आप, अब बोलिए पत्नी का प्रेम कितना रहेगा पति के ऊपर? नहीं रहेगा ना। इसका मतलब ये जो रिश्ते हैं वो स्वार्थ के हैं। कैसे हैं? स्वार्थ के हैं। मोह है तो सही, बिना मोह के तुम घर परिवार नहीं चला सकते हो, बिना मोह के तुम रिश्ता नहीं निभा सकते हो। रिश्ता निभाने के लिए मोह जरूरी है, लेकिन मोह के साथ साथ स्वार्थ भी है। बिना स्वार्थ के कुछ नहीं है। जब तक तुम हमारे काम के हो तब तक तुम्हारी सेवा है, हमारे काम के नहीं हो तो तुम्हारी सेवा, तुम्हारा सम्मान, तुम्हारा सब बंद हो जाएगा। घर में जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं तब कितना सम्मान करते हो, तब कितनी सेवा करते हो। अरे बोलिए ना, बूढ़े तो हुए हैं, हाथ पांव तो ही नहीं चल रहे हैं, उसी समय सम्मान कम हो जाता है, है ना। अब वात्सल्य को सुनो, वात्सल्य क्या है? मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, फिर भी मेरी भावनाएं आपके लिए बहुत अच्छी हैं। मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, फिर भी आपको रोज प्रवचन सुनाती हूँ। मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए कि तुम मेरी बात मानो या ना मानो, जो मैंने प्रवचन में कहा है वो मानना जरूरी है आपके लिए। नहीं मानोगे तो कल से प्रवचन नहीं करूंगी।
ऐसा कभी कहा क्या किसी साधु ने? अरे बोलिए ना, हैं? और आप अपने बच्चों से कोई बात कहते हो और वो ना माने तो क्या कहते हो? चार बार कह दिया, अब की बार कहूंगी नहीं मैं, तू जान तेरा काम जान, तू बात ही नहीं मानता मेरी। अब आप हमारी बात प्रवचन में कितनी मानते हो? इधर से सुनते हो, इधर से निकाल देते हो, लेकिन फिर भी दूसरे दिन फिर प्रवचन देते हो। क्यों? वात्सल्य है। कभी तो समझ में आएगा, कभी तो मानेगा, और नहीं माना कम से कम बैठ के शांति से सुना तो सही, सत्य को स्वीकार किया तो सही, भगवान का परिचय किया तो सही, कुछ तो माना, माना तो सही। और आप रोज एक कान से सुनते हो और दूसरे कान से निकाल देते हो। देने की भावना तो है मगर लेने की भावना नहीं है। इसका नाम है वात्सल्य। क्या नाम है इसका? वात्सल्य। सम्यक दर्शन के आठ अंगों में वात्सल्य नाम का एक अंग है। यदि तुम्हें वास्तव में वात्सल्य है, लेने की भावना नहीं है, देने की भावना तो है। वनवास से चौदह वर्ष के बाद युद्ध जीतकर अनेक राजाओं के साथ राम अयोध्या वापस आए। और जब वापस आए, कई दिन तक राजा मेहमानी में रहे, फिर सबको अपने अपने राज्य में वापस जाने का भाव हुआ। तो सभा लगी हुई है और सभी राजा बैठे हुए हैं। एक एक राजा का वर्णन किया जा रहा है और उन्होंने क्या सेवा करी है वो कहा जा रहा है, और उन्हें वहाँ पर गिफ्ट आदि, रत्नों के थाल, वस्त्र आदि भेंट किए जा रहे हैं। सबका कर दिया, हनुमान का नहीं किया। ना तो हनुमान का नाम लिया, ना हनुमान को गिफ्ट दी, ना कोई रत्न के थाल भेंट किए। तो हनुमान बोला, भगवान आज आप मुझसे नाराज हो क्या? नहीं नहीं हनुमान, तुमसे कैसे नाराज हो सकता हूँ? नहीं नहीं भगवान, आपने सबके लिए बहुत कुछ कहा, बहुत कुछ किया, और आपने मेरा तो नाम तक नहीं लिया। क्या मेरा तो नाम तक नहीं लिया, और आपने तो सबको गिफ्ट भी दी, मुझे तो आपने कुछ भी नहीं किया।
तो राम ने कहा कि इन राजाओं ने जितनी सेवा की है उसका बदला मैं चुका सकता हूँ। और उनसे मैंने ये भी कहा है, जब आपको ज़रूरत पड़े तो मुझे याद करना, मैं आपकी सेवा में ज़रूर हाजिर होऊंगा। भगवान, आपने तो मुझसे ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। आगे सुनो तो सही हनुमान, तुमने जितनी सेवा करी है मैं उसका मूल्य नहीं चुका सकता, पहली बात। और दूसरी बात, मैं तुम्हारे लिए क्या भावना रखता हूं कि तुम्हारे जीवन में कभी ऐसा अवसर आए नहीं कि मेरी ज़रूरत पड़े, और तुम्हारी सेवा का मूल्य मैं चुका नहीं सकता हूँ, वचनों से कह नहीं सकता हूँ, और जो तुमने किया है तो मैं ये चाहूँगा कि तुम्हारे जीवन में कभी कोई आपत्ति विपत्ति आए ही नहीं। बताइए, ये ज़्यादा बड़ा है या जब आपको मेरी ज़रूरत पड़े तो आप मुझे याद करना, ये ज़्यादा बड़ा है? वात्सल्य देने की भावना तो है, मगर लेने की भावना नहीं है। धर्मी सौ गौवच्छ प्रीति सम, किसका उदाहरण लिया है? गौवच्छ, गाय और बछड़ा। धर्मी सो, धर्मात्मा से, गौवच्छ प्रीति सम, प्रीति वात्सल्य होना चाहिए। तो गाय का उदाहरण क्यों लिया? किसी राजा का उदाहरण ले लेते, किसी मनुष्य का उदाहरण ले लेते। पंडित दौलत राम जी ने गाय और बछड़े का उदाहरण लिया है। वो इसलिए लिया है कि जो गाय अपने बछड़े को प्यार करती है, उसके मन में ये भावना नहीं होती है मेरा बछड़ा बड़ा होगा तो मुझे हरी हरी घास खिलाएगा, बुढ़ापे में मेरी सेवा करेगा। आप अपने बच्चों की सेवा करते हो ना? कैसे करते हो? क्या कहते हो बचपन में? इसकी बहू आएगी गरम गरम, अरे बोलिए ना, गरम गरम रोटी खिलाएगी, मेरा बुढ़ापा आएगा तो मेरी सेवा करेगी। हैं? सोचते नहीं सोचते? अब पता नहीं आजकल की बहुएं गरम गरम रोटी खिलाएंगी या खरी खोटी खिलाएंगी, पता नहीं है क्या खिलाएंगी। हैं? इसलिए अपेक्षा छोड़ देना। यदि बच्चों से अपेक्षा रखोगे वो पूरी नहीं होगी तो बड़ा कष्ट होगा। आप बच्चों से मोह नहीं, वात्सल्य करो।
बच्चों को भी एक धर्मात्मा बनाओ, और जो धर्मात्मा के प्रति वात्सल्य होता है वो वात्सल्य अपने बच्चों से करो। चलो तुम अपने बच्चों से तो कर लोगे, इसमें तो मेरी बात मान लोगे, लेकिन जिनसे तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं है, जिनसे तुम्हारी मित्रता नहीं है, लेकिन तुम ये जानते हो कि ये धर्मात्मा है, उसके लिए भी अपनी सेवाएं समर्पित जरूर करना और उससे बदले की इच्छा मत रखना। जहां बदले की इच्छा रखोगे वहीं वो मोह बन जाएगा, वो संसार का कारण बन जाएगा, और जो वात्सल्य रखोगे वो मोक्ष का कारण बन जाएगा। जो प्रेम है, राग है, मोह है, ये संसार का कारण है, और जो वात्सल्य है ये मोक्ष का कारण है। ये रक्षाबंधन पर्व कब से शुरू हुआ? 700 मुनिराजों पर उपसर्ग आया था। क्यों आया था? दो, एक राज्य में जो राजा रहता था उसके चार मंत्री थे, वो बलि, नमुची, प्रहलाद और एक और बृहस्पति, है ना, चार मंत्री थे। राजा ठीक है अपने राज्य में ज़्यादा ध्यान देता था, ज़्यादा स्वाध्याय आदि नहीं करता था। 700 मुनिराज राज्य में आए, बगीचे में बैठे हुए हैं। अकंपनाचार्य आदि जो मुनिराज थे वो सभी थे। उन्हें संकेत मिला कि उपसर्ग होने वाला है। तो मुनिराज ने सभी जो आचार्य थे उनने सबको कह दिया मौन लेके और बिल्कुल शांति से ध्यान में बैठ जाओ। एक मुनिराज आहार करने गए थे, उन्हें नहीं पता था कि मौन लेना है और चर्चा आदि श्रावकों से नहीं करनी है। जब वो लौट कर आ रहे थे तो राजा चारों मंत्रियों के साथ में मुनिराज के दर्शन के लिए गया। अब मंत्रियों का मन नहीं था, लेकिन राजा की आज्ञा है तो जाना पड़ेगा। राजा ने, मंत्रियों ने पहले मना किया, बोले महाराज ये जैन साधु अच्छे नहीं होते, इनको कुछ ज्ञान नहीं होता है, ये तो बिल्कुल वैसे ही होते हैं। राजा फिर भी नहीं माना, बोले दर्शन तो करूं। गए दर्शन के लिए, देखा तो सारे मौन बैठे। मंत्री ने कहा देखा, मैंने कहा था ना इनको बोलना नहीं आता है, ये ढंग से बोलना भी नहीं जानते हैं, ये क्या ज्ञान देंगे, महाराज आप तो वापस चलो। अब वापस आ रहे, इधर से आहार करके मुनिराज आ रहे, बोले देखो एक ये भी आ गया, बोले किसकी बात कर रहे हो? बोले वो बैठे थे तुम्हारे बहुत सारे साथी, सारे अज्ञानी मूर्ख। बोले किसको मूर्ख कह रहे हो? पहले मुझे वाद विवाद में हरा दो, फिर उन्हें मूर्ख कहना। मुनिराज ने समझा नहीं, उन्हें पता नहीं था कि मौन लेना है। बैठ गए एक पेड़ के नीचे, राजा बैठा है, चारों मंत्री बैठे हैं, वाद विवाद शुरू हुआ। अब जो स्वाध्याय करता है, जो ज्ञान करता है, जो ध्यान करता है, तो उसके साथ तो जीतना बड़ा मुश्किल होता है। तो चारों मंत्री हार गए। राजा के सामने मंत्रियों को नीचा देखना पड़ा। अब बोले देखता हूँ, अभी उस समय तो मंत्री कुछ बोले नहीं। अब यहाँ पर मुनिराज वहाँ पहुँचे, अपने आचार्य महाराज को बड़े खुशी से बताया मैंने उनको उन हरा दिया। बोले अरे तुमने क्या किया, अब हम सब पर मुँह उपसर्ग आएगा। बोले एक काम करो, तुमने जहाँ वाद विवाद किया था वहीं जाकर बैठ जाओ और वहीं पर बैठकर तुम रात्रि प्रतिमा योग धारण करो, यानी ध्यान में बैठना, सोना नहीं। मुनिराज वहाँ पहुँच गए। चारों मंत्री गुस्से में थे, बोले आज इसका जब तक काम तमाम ना कर दूंगा तब तक चैन से सोने वाला नहीं हूँ। अब वो चारों मंत्री रात्रि में निकले मारने के लिए मुनिराज को, तो रास्ते में पहले यही मुनिराज मिल गए, वहाँ तक पहुँची नहीं है। तो चारों मंत्री जानते तो थे कि ये तपस्वी हैं, लेकिन मानते नहीं थे, मिथ्या दृष्टि थे। तो अब तलवार से मारने का नंबर आया, वो कहे पहले तू मार, वो कहे पहले तू मार, बोले पाप तो लगेगा, बोले पहले तू मार, बोले चारों एक साथ मारते हैं। चारों ने एक साथ तलवार उठाई, तो वहाँ का जो वन देवता था उसने देखा अरे ये तो मुनिराज पर उपसर्ग आ रहा है, उन्हें कीलित कर दिया, यानी जैसे खड़े हैं अब वो हिल नहीं सकते हैं। सुबह हुई, जब दर्शन के लिए गांववासी आए और उन्होंने देखा कि मुनिराज बैठे हैं और ये चारों मंत्री तलवार लेके मारने खड़े हैं, वन देवता ने कीलित कर दिया है। तब राजा तक खबर पहुंची, तो राजा को बड़ा क्रोध आया कि तू साधु संतों पर हमारे जब मंत्री उपसर्ग करते हैं तो धर्म कैसे चलेगा। अब वन देवता उपस्थित हुआ, सुबह सारी सभा इकट्ठी हुई, राजा आया, तो वन देवता ने पूछा कि अब इनको यहीं ख़त्म कर दूं? बोले नहीं, इन्हें पहले इनके जो कीला हुआ है इनको ठीक करो, इन्हें वापस करो। वापस हुए। राजा ने पूछा महाराज इनको फांसी पर चढ़ा दूं? बोले नहीं, इन्हें फांसी पर नहीं चढ़ाना। तो राजा ने फिर चारों का काला मुंह करके गधे पे बिठा के गांव से, राज्य से बाहर निकाल दिया। अब मंत्री थे, बुद्धिमान तो थे, होशियार तो थे, दूसरे राजा के पास पहुंच गए, राजा पदम के पास पहुंचे। मुनिराज महामुनिराज विष्णु कुमार के भाई राजा पदम, हस्तिनापुर के राजा, वहां पहुंच गए। महाराज की जय हो, महाराज की जय हो। बड़ा अपना रूप दिखाया, बड़ा आवाज़ और बड़ी बातें। आप जो कहो हम आपकी सेवा करने तैयार हैं, आप जिसको कहो आपके चरणों में लाकर डाल देंगे। तो राजा पदम, जो पड़ोसी राजा सिंह राज था, उससे बड़ा परेशान था। उसको बोले उसको ले आ तू। यदि बोले क्या करोगे? बोले मंत्री बना लूँगा, वचन दे दिया। अच्छा, जो कहोगे वो कर दूंगा, वचन दे दिया। किसने? राजा पदम ने। सिंहबल राजा के वहाँ पहुँचे, उसको भी बड़ा प्रभावित किया और सिंहबल राजा से पूछा तुम्हारा क्या कमजोरी, क्या परेशानी है तुम्हें? बोले वो पड़ोसी राज्य नहीं जीता जाता। तो बोले हम लोग जंगल में रुके हैं, वहाँ आ जाओ, हम तुमसे वहीं मीटिंग करेंगे, वहीं चर्चा करेंगे। सबसे पहले बड़े भाई विष्णु कुमार थे, वो दीक्षा लेने गए थे, इसलिए राजा पदम को राज्य दे गए थे। राज्य तो था विष्णु कुमार का, लेकिन उन्हें दीक्षा लेनी थी, इसलिए पदम को। तो सबसे पहले जाके उसको डांटा कि तेरे राज्य में और मुनिराजों का ऊपर उपसर्ग हो रहा, ये कैसे हो सकता है? फिर उसके बाद में वहाँ जो चार जो थे ब्राह्मण थे, वो मंत्री थे, तो जो वहाँ किमिच्छिक दान कर रहे थे, धन लुटा रहे थे, आओ ले जाओ, जिसको जो चाहिए वो ले लो। तो एक बौना सा ब्राह्मण का वेश बना के विष्णु कुमार पहुंच गए। दीक्षा छोड़ दी किसने? एक मुनिराज के जीवन की सबसे बड़ी चीज क्या होती है? बोलिए ना, दीक्षा होती है। दीक्षा छोड़ दी, कपड़े पहन लिए, मोक्ष बाद में चला जाऊंगा, मेरे 700 मुनिराजों को कुछ हो गया तो वो दोबारा मिलने वाले नहीं है। यानी धर्म की रक्षा के लिए, धर्मात्मा की रक्षा के लिए इतना बड़ा त्याग आज तक किसी ने नहीं किया है। इसलिए वात्सल्य अंग में विष्णु कुमार मुनिराज का नाम आता है कि जिन्होंने 700 मुनिराज की रक्षा करने के लिए अपनी मुनि दीक्षा छोड़ दी और ब्राह्मण का वेश बनाया। जहां किमिच्छिक दान बट रहा था वहां जाकर बोले मुझे चाहिए। बोले क्या चाहिए? बोल ब्राह्मण तुझे क्या चाहिए? बोले मुझे 3 पग भूमि चाहिए। तो हंसने लगे, इतना सा ब्राह्मण 3 पग भूमि का क्या करेगा, जा जितनी चाहिए उतनी ले ले। अब उन्होंने वहीं खड़े होके और विक्रिया से अपना शरीर बढ़ाना शुरू कर दिया। आकाश में पहुंच गए, पहला पैर उठाया, सुमेरु पर्वत पे, दूसरा पैर उठाया मानुषोत्तर पर्वत पे। अब बोले तीसरा पैर कहाँ रखूं? तुम भी यदि वचन के पक्के हो तो बताओ मैं तीसरा पैर कहाँ रखूं? अब वो तो बेचारे सारे डर गए, बोले मैं तो बड़ा सामान्य सा समझ रहा था। तो उसमें से एक ने पीठ कर दी अपनी, झुक गया, बोले इस पे रख दो। जैसे ही वहाँ पैर रखा तो चिल्लाने लगा, हाय मरा, हाय मरा, बचाओ मुझे। तब वो पैर हटाया, वापस रूप किया। चारों ने क्षमा मांगी, बोले गलती हो गई। बोले सबसे पहले सब चीज़ ये जो चारों तरफ लगा रखा है इसको हटाओ। उसको हटाया, जाके सबको नमस्कार किया। और फिर वो आज का दिन था जिस दिन उपसर्ग दूर हुआ था। अब धुएं धुएं के कारण से सबके गले रुंध गए थे, सबके गले में खराश हो गई थी, सबके गले छिल गए थे, सब खांस रहे थे। तो अब छिले हुए गले में रोटी जाने वाली नहीं है। तो फिर सारे गांव वालों ने आज के दिन सेमई की खीर बनाई थी। तो वो क्या चिकनी सी होती है और गले में जाके सीधी फिसल जाती है, है ना। तो आज के दिन इसीलिए साधु को आहार जरूर दिया जाता है। कोई आसपास में गांव में साधु ना हो तो लोग आसपास से आते हैं और आहार जरूर देते हैं कि कम से कम आज का वो दिन है कि उस समय तो हम पता नहीं थे कि नहीं थे, मगर आज तो आहार दे ही दें। लेकिन लोग सेमई खाते तो हैं, आहार दे ना दें ये ज़रूरी नहीं है। सेमई बना के खा तो लेते हैं, आहार देने की पता नहीं है। पर खाने की परंपरा तो निभा लेते हैं, देने की परंपरा नहीं निभाते हैं। बंधुओं, इसीलिए आज का दिन वात्सल्य अंग के नाम से प्रसिद्ध हुआ, वात्सल्य के लिए प्रसिद्ध हुआ और उसमें प्रसिद्ध हुए विष्णु कुमार महामुनिराज। तुम धर्म की रक्षा करो, धर्म तुम्हारी रक्षा करेगा। अब धर्म की रक्षा कैसे करोगे? अब धर्म कोई चीज़ तो है नहीं कि कहीं पे एक आले में रखी है और हमने उसको तिजोरी में रख दिया तो उसकी रक्षा हो गई। धर्म कहाँ रहता है? मंदिर में, मंदिर की रक्षा करो। धर्म जिनवाणी में, जिनवाणी की रक्षा करो। धर्म गुरुओं में, गुरुओं की रक्षा करो। धर्म श्रावकों के अंदर तो श्रावकों की रक्षा करो।
धर्म धर्मात्मा के ऊपर सवार होके चलता है। धर्म कैसे चलता? मंदिर है, जिनवाणी है, मगर उसके मानने वाले नहीं है, धर्म चलेगा? अरे बोलिए ना, नहीं चलेगा। कैसे चलेगा? धर्मात्मा होंगे तो धर्म चलेगा और धर्मात्मा नहीं होंगे तो धर्म नहीं चलेगा। इसीलिए धर्मात्मा की रक्षा करके, धर्मायतनों की रक्षा करके हम धर्म की रक्षा करते हैं। और जब हम हम धर्म की रक्षा करते हैं तो धर्म हमारी रक्षा करता है। धर्मो रक्षति रक्षतः। तीर्थंकरों में अभिनंदन का, पूजा में चंदन का और आज रक्षाबंधन का। तो ये रक्षाबंधन धर्म के लिए मनाया जाता कि भाई बहन के लिए? भाई बहन की तो चर्चा का समय नहीं मिला। आजकल के तो वे भाई बहन के रिश्ते बड़े खराब हो रहे हैं। नहीं नहीं, आपकी बात नहीं कर रही हूँ। और वो हो रहे हैं धन के कारण। सरकार ने पहले तो क्या होता था, लड़की की शादी कर दी, दहेज दे दिया, बस हो गया काम। अब वो जिस घर में रह रही है वो घर उसका है। अब सरकार ने कहा लड़ाइयाँ कैसे हों, तो उन्होंने एक कानून निकाल दिया कि पीहर में लड़की का हिस्सा भी है, अब लड़ते रहो तुम। रिश्ते खराब हो गए, भाई बहन के रिश्ते खराब हो गए, रक्षाबंधन बंद हो गया। बोलिए हाँ या ना? भाई जो एक मानसिकता है जो पहले से बनी आई है कि लड़की की शादी हो गई, दहेज दे दिया, हो गया काम, एक मानसिकता पहले से बनी हुई है। यदि ये पहले से चल रहा होता कि पहले से हिस्सा मिलना है तो मानसिकता वैसी होती। लेकिन हमारे यहाँ की परंपरा, हमारे यहाँ का कल्चर है कि जो चला चली गई अब उस परिवार की है। अब होगा क्या, अब इस परिवार वाली उससे लड़ रही है, उस परिवार वाली उससे लड़ रही है, उस परिवार वाली उससे लड़ रही, वो लड़, चारों तरफ लड़ाई। तुम इसको दो, वो अपने बहन को देगी, वो अपने बहन को देगी। अरे काय को बंटवारा करना, जो जहाँ है वहीं रखो ना, बात बराबर है। भाई इस घर की लड़की उस घर में गई है तो इस ये इसको देगा, तो इस घर की लड़की इस घर में गई है तो ये इसको देगा। तो देना लेना बंद करके अपने अपने घर में रखो ना। लेकिन धन एक ऐसी चीज है कि भाई बहन के रिश्तों को भी खराब कर देता है, है ना। तो भाई बहन के रिश्ते खराब ना हो, ऐसा कार्य करो। यदि घर में बहन के कमी ना हो, धन पूरा हो, तो बहन खुद ही कह दे भाई मुझे नहीं चाहिए।
और यदि बहन के यहाँ कमी है तो भाई बिना बहन के कहे अपने आप दे दे कि बहन ये तेरा हिस्सा ले ले। इसमें तो कोई बात है, बिन मांगे दे दूध बराबर। क्या? बिन मांगे दे दूध बराबर, मांगे दे सो पानी, और वह लेना है खून बराबर जिसमें खींचा तानी। वह लेना है खून बराबर जिसमें खींचा तानी। वो खून के बराबर है कि जिसमें वो देना नहीं चाहता और हम लेना चाहते कोर्ट कचहरी से, तो ये खून के बराबर है। खून के बराबर का मतलब है कि अशुभ है, अशुद्ध है, और ये फलदायी होने वाला, किसी के दिल को दुखी करके ले रहे हो तो ये फलदायी होने वाला नहीं है। भारत के रहन सहन का, लंका के दहन का, और आज के दिन भाई बहन का, भगवान की दिव्य ध्वनि का, आपके जेब में मनी का, और इस वात्सल्य पर्व में विष्णु कुमार मुनि का
बड़ा ही महत्व है।
भारत में आर्य का, स्कूल में प्राचार्य का, और अकंपनाचार्य मुनिराजों का
बड़ा ही महत्व है।
और आज के दिन रक्षाबंधन का पर्व है और आप सब इस तीर्थ पर मना रहे हैं। बहुत बड़ी बात है। अपने अपने घर का त्योहार तो सब मनाते हैं, तीर्थ सूना हो जाता है, तीर्थ पर त्योहार मनाया है, इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है। तो अतिशयकारी मुनि सुव्रतनाथ भगवान के चरणों में आकर आज आपने रक्षाबंधन धर्म पर्व मनाया है। अब इसमें आपका धर्म का पर्व भी हो गया और इसमें आपका परिवार का पूरा, हमारे ये झालावाड़ वाले पूरे परिवार को ले आए, पूरे परिवार को, हैं, जो बहन आई है, दामाद आए हैं, बच्चे आए हैं, हाँ बेटे आए हैं, सबको ले आइए। अब यहीं मनाएंगे। हमारे ग्वालियर से जो जीजा साले हैं, तो वही भाई बहन वाली बात हो गई, वो दोनों भी यहीं आ गए हैं। वर्णनगर वाले, इंदौर वाले, है ना, आम की बौर का खाने में कौर का, आने वालों में इंदौर का,
बड़ा ही महत्व है।
अनाज में चना का, गर्मी में पना का, आने वालों में गुना का, सुनने में ईयर का, छोड़ने में बियर का, और आने वालों में ग्वालियर का, जंगल में झाड़ का, बाग में बाड़ का, आने वालों में झालावाड़ का, और कहाँ से आए?
बड़ा ही महत्व है। बड़ा ही महत्व है। बड़ा ही महत्व है।
भरतपुर, बुरहानपुर, हाँ, गाने में सुर का, नृत्य में नूपुर का और आने वालों में बुरहानपुर का। वर्णनगर, पानी में मगर का, चलने में डगर का, आने वालों में वर्णनगर का।
बड़ा ही महत्व है।
जबल, हाँ, जबलपुर वाले भी बैठे हुए हैं, बहुत बढ़िया। रिश्तों में ससुर का, देवों में असुर का और आने वालों में जबलपुर का।
बड़ा ही महत्व है।
दूध में मलाई का, करने में भलाई का, आने वालों में गोदाम की तलाई का। टोंक, सब्जी में छौंक का, दिल्ली में चांदनी चौक का और आने वालों में टोंक का।
बड़ा ही महत्व है।
माताजी टोड़ा, विदिशा, सोने में निशा का, मिलने में दिशा का, आने वालों में विदिशा का।
बड़ा ही महत्व है।
त्रियंचों में घोड़ा का, वस्तुओं के जोड़ा का और आने वालों में टोड़ा का।
बड़ा ही महत्व है।
चेहरे पर नैन का, बोलने में बैन का, आने वालों में उज्जैन का। कोटा, सावन की घटा का, रसोई में पटाखा, आने वालों में कोटा का। कांदरा, आगरा, शतियों में अनंग सरा का, जीवन में जरा का, आने वालों में आगरा का।
बड़ा ही महत्व है।
जहाज, पशुओं में खुर का, गाने में सुर का, आने वालों में जहाजपुर का।
बड़ा ही महत्व है।
बहराइच कौन आया? नहीं करने में किचकिच का, पापों से बच बच का और आने वालों में बहराइच का।
बड़ा ही महत्व है।
मुंबई, महीनों में मई का, रजाई में रुई का, आने वालों में मुंबई का।
बड़ा ही महत्व है।
खेत में खाद का, भोजन में सलाद का, आने वालों में फरीदाबाद का।
बड़ा ही महत्व है।
अहमदाबाद का। भिंड वाले भी आए हैं। पापों के खंड खंड का, बुढ़ापे में दंड का यानी डंडा और आने वालों में भिंड का।
जय जिनेन्द्र बंधुओं, संयम, तप, त्याग एवं साधना का महापर्व, जैन समाज का महापर्व, पर्वाधिराज पर्युषण महापर्व आने वाली 8 सितंबर से 17 सितंबर तक मनाने जा रहे हैं। स्वस्ति धाम जहाजपुर में भूगर्भ से प्रकटित अतिशयकारी मुनीश्वरनाथ भगवान की पावन छत्र छाया में परम पूजनीय भारत गौरव गुरुमा गण्य Aryika SwastiBhushanMata Ji का उनतीसवां मंगलमय चातुर्मास चल रहा है। पूज्य गुरुमा के सत्संग पावन सानिध्य एवं पूज्य माता जी की संगस्था बाल ब्रह्मचारिणी प्रियंका दीदी के कुशल नेतृत्व में, निर्देशन में यहाँ पर दस लक्षण महापर्व में एक श्रावक संस्कार एवं साधना शिविर का आयोजन किया जा रहा है। मैं चाहता हूँ आप यहाँ पधारें और इस शिविर में बैठ करके अपने आप को रिचार्ज करें।
मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है, यहाँ आकर के जब आप शिविर में साधना करेंगे और बड़े बाबा की भक्ति करेंगे तो एक नई ऊर्जा, नई स्फूर्ति, नई चेतना आपको मिलेगी। यहाँ पर सभी शिविरार्थियों के आवास एवं भोजन की व्यवस्था क्षेत्र समिति के द्वारा की जा रही है। बंधुओं, आप नीचे जो लिंक दिया जा रहा है इस पर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अपनी सूचना इस फ़ोन नंबर पर दे सकते हैं। धन्यवाद।
जय जिनेंद्र बंधुओं, अस्से कारी क्षेत्र स्वस्तिधाम की पावन धरा पे परम पूज्य भारत गौरव गणनी आर्यिका स्वस्ति भूषण माता जी के मंगल पावन सानिध्य में होने जा रहा है चालीस दिवसीय भव्य चालीसे का पाठ, जिसको कराकर आप सातिशय पुण्यवंत की प्राप्ति कर सकते हैं। सबकी मनोकामना को पूर्ण करने वाला है पाठ, जिसकी निछावर राशि एक दिवसीय पाठ की राशि इक्कीस सौ रुपये है। आप सभी अपना नाम लिखवाकर सातिशय पुण्यवंत की प्राप्ति करें। जय जिनेंद्र।
स्वस्ति धाम आओ स्वस्ति धाम, चलो स्वस्ति धाम।
चलो स्वस्ति धाम, चलो स्वस्ति धाम, आओ स्वस्ति धाम, चलो स्वस्ति धाम।
मंगलवार को मंगलकारी मंगल करने प्रगटे, दर्शन करते ही आशीषों के भंडार हैं भरते। मंगलवार को मंगलकारी मंगल करने प्रगटे, दर्शन करते ही आशीषों के भंडार हैं भरते। स्वस्ति धाम में जाकर मुझको, स्वस्ति धाम में जाकर मुझको भी जीवन है सुधारना। स्वस्ति धाम मुझे जाना है, मन में है ये धारणा।
कंचन की थाल को सजाओ रे आज, रत्नों की थाल को भर लाओ रे आज। आओ आओ करे रे गुणगान Aarti भगवन की। आओ आओ करे गुणगान Aarti भगवन की।
आओ आओ करे रे गुणगान Aarti भगवन की।
पिता सुमित्र के राज दुलारे, माँ पद्मा जी के नैनों के तारे।
पिता सुमित्र के राज दुलारे, माँ पद्मा जी के नैनों के तारे।